आज मैंने लंच में बनाया था आलू दम ब्रियानी देख सकते हैं कितना ज्यादा पॉफिक लग रहा है देखने में अपर तेल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लिया है तो इसमें आट कर रहे हूं आलू तो आलू को फ्राय कर लेंगे तब ही एक दम मज़ेदार से टेश् कर लेना थोड़ा अगर इसमें कसर पाकी है तो बाद में पक जाएगा तो बस मैंने यहाँ पर आलू को फ्राय कर लिया है बहुत जाद इसका कलर चेंज नहीं करना है तो बस तिल से निकालने के बाद हलका से इसका तेल हम झाल लेंगे एंड उसकी बाद आप किसी टीसू पेपर पर रखना ताकि जितना भी तेल लगो एब्सॉर्ब हो जाए और बस सीम तरीके से मैं यहाँ पर प्यास को भी फ्राय कर ले रही हूं तो प्यास को फ्राय होने में थोड़ा टाइम लगेगा तो आप इसे लू टू मेडियम फ्लेम पर दस से बार मिनट के लिए फ् अचली हम सबजीयों को मैरिनेट कर लेते हैं तो सबसे पहले मैंने हाँ पर बॉल में आड़ किया है फ्राय आलू और सातमी टमाइटर क्यूब में कटा हुआ तो आप टमाइटर बियानी में जरूर से इस्तमाल करना बहुत अच्छा सा टैंगी फ्लेवर आएगा और सातमी आड़ कर रहे हूं आधाचमश नम्माग तो आपके टेस्ट अकॉर्दिंग आड़ कर सकते हूं और सातमी एड़ कर देंगे आधा छोटा शमश ब्रूर्ण जीरा का पॉडडर और आधा छोटाचमश धनिया पॉडर बहुत बेसिक से मसाले मैंने हैं पर इस्तमाल किया है और एक छुटा चमच आट कर देंगे कास्मीरी लालमर्श पॉर्डर तीखा नहीं हुआ कलर बहुत मस आएगा और साथ में एक चमच आट कर रहे हूँ मैं यहाँ पर ब्रियानी मसाला तो इसमें खड़े मसाली होती हैं तो आट करने की कुई जरूत नहीं है पहने हाँ पर कैच का ब्रियानी मसाला यूज़ के आप कूई भी इसमाल कर सकती हो और वन बे ठ्रीक अट कर रहे हूँ दही खटी दही का इसमाल नहीं करना है और आधा नीम को रस आट कर रहे हूँ और साथ मैं आट करें और दरदरा पिसा हुआ एक चमच अध्रक लहसन हरे मिर्स तो मैंने फ्रेस पीस कर इसमाल के आप भी ऐसा है करना और साथ मैं आट करी फ्राय किया हुँ अनीम जिसके बयरिस्टा बोला चाता है और एक छोड़ा चमच का सूरी मीथि अच्छे से प्रेस करके आड करेंगे और धीर सारा धनियापता आड करेंगे और उसके बाद आड करेंगे एक बड़ा चमच बहुए अच्छा सा पर ताकि अच्छा सा फ्लीवर आजें से आधा टाइम में थोड़ी दिर आप और रख सकते हो और उसके बाद मैंने यहाँ पर चावल के लिए पानी गर्मोनी के लिए छड़ा दिया था इसमें आट कर रहे हूं आधा चूटा चमश नमक और थोड़ी सी खड़ी मसाली तो मै एक चूटा चमश नमो का रस तो नमो के रसे बिल्गुल खिला के लिए वाइट चावल तयार होगा तो बस इसे मठखतेगे और वायल आने का वेट करेंगे तो जब इसमें वायल आजा है तो जो हमने चावल को रखा था उसे आप कर देंगे और पकाएँगे तो चलाते जीरा आदा चोटा चमश इतना जो सब्जियों को मैंने मैंने नेट किया था उसे आड़ कर दे रही हूँ कम से कम इसी 10-12 मिनट के लिए भूनेंगे मतलब तेल रिलीज होने तक तो सब्जियों को हम साइट साइट से भूनते रहेंगे बिलकुल अच्छे तरीकी से भूनना है और चाहो तो एक से दो मिनट के लिए से ढख कर भी भून सकते हो ताकि जो आलूए अच्छे से पक्चा है यहाँ पर हमारा चावल भी देख सकते हो अच्छे से बॉयल हो चुका है जो चेक करके दिखा रही हूँ और उसके बाद एक लिए रिए स्प्रेट करेंगे फ्राइ अनियन का और साथ में एक हर इमर्च मैं यहाँ पर रख रहे हूँ और ढेर सार मिंग लेप और धनिया पत्ता तो मैंने यहाँ पर एक लिए लगाया चाहो तो दो लिए भी कर सकते हो और निक्स्ट मैंने यहाँ पर कास मेरी केसर आड़ किया है तो यहाँ पर मैंने एसेंस लिए आप चाहो तो फ्रेस पर लवे इस्तिमाल कर सकते हो और थोड़ा सा यलो फूट कलर और उसके बाद ढग देंगे और पान से साथ नट के लिए दम पर रखेंगे बिलकुल लो फ्लेम पर चाहो तो एक तावा भी नीचे रख सकते हो और बस उसके बाद हमारा जो ब्रियानी है बिलकुल तयार एकदम खीला खीला तो आपको एक वार यह वाला आलू दम ब्रियानी तो ज़रूर से ट्राय करना शाहिए एकदम सिंपल तरीके से और पॉफिक्ट मैंने आपको बताया तो आप पीस तरीके से ही बनाना तो एक वार इस तरीके से ट्राय करो और उसके वाद कैसा बनता बेरे सथ कमेंट सेक्षर में जरूर से सियर करना और रेस भी तूरी से भी अच्छी लेगी तो लाइक से रण प्लीज से सब्सक्राब कर लो मिलते हो नेक्स टाम तब तक के लिए बाई